देखिए latest एपिसोड्स बिल्कुल एड फ्री।
मम्मी।
अच्छा किया जो आ गई तू अपने घर। चल बेटा अंदर चल, तेरा कमरा ठीक कर दिया है। हाथ मुंह धो ले, तेरी पसंद का खाना बनाया है। सामान पापा और सचिन ले आएंगे, ठीक है? चल। सवाल तो किया है बेटा, लेकिन सवाल से बड़ा तेरा सुकून है। कुछ भी पूछ के तेरा दिल नहीं दुखाना चाहते हैं।
कैसा लगा कमरा? मैंने सचिन को बोल के उसका सारा सामान यहाँ से हटवा दिया ताकि मेरी बेटी को उसका कमरा वैसा ही मिले जैसा वो छोड़ के गई थी। अच्छा तू आराम कर ले, मैं खाना लगाने की तैयारी करती हूँ, ठीक है?
इसीलिए आप मेरी मम्मा नहीं हो। Maitree माँ होती जब तक मैं बिल्कुल ओके नहीं हो जाता, पार्टी का वो तो फूड भी नहीं खाती।
नंदिश बेटा सुनो, अच्छा आप कौन सा गेम खेल रहे हो? आ, नंदिश तो स्नेक एंड लैडर खेल रहा है। अच्छा मम्मा आपको ज्वाइन कर सकती हैं?
जैसे आपकी नंदू मामा की तबीयत खराब है, अब आप मासी से प्रॉमिस करो कि आप अपना और नंदू मामा का दोनों का ख्याल रखोगे।
ओके, बट आपकी तबीयत खराब है ना? गेम खेल के थक गई तो गेम रहने दो, आप रेस्ट कर लो। आपके लिए बेड क्लीन कर दिया मैंने, अब आप आराम कर लो। अब अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा है बेटा, लेकिन आपको किसने कहा कि मम्मी की तबीयत खराब है?
Maitree माँ ने मुझे Maitree माँ ने बताया था, बोला कि आप भी उनकी मम्मा की तरह बीमार हो, तो जैसे वो अपनी मम्मा की केयर करने जा रही है ना, मुझे भी आपकी केयर करनी होगी।
Patience Nandini, patience.
ये सिर्फ Maitree के दिए हुए संस्कार ही कर सकते हैं।
मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा कि Maitree से बात कैसे शुरू करें कि उसका हालचाल भी मिल जाए और उसे बुरा भी ना लगे।
Maitree आज ही आई है, एक दो दिन का उसे समय दे दो तो शायद वो सब कुछ खुद बता देगी।
अरे नहीं नहीं, सब ठीक चल रहा है ट्यूशन में, बच्चे कुछ टेंशन नहीं देते हैं। हाँ दीदी आओ ना, अब तो लगा दो डिनर, बहुत भूख लगी है, प्लीज प्लीज।
हाँ।
आना बेटा, देख सब तेरी पसंद का बनाया है। अच्छा है ना?
मैं जानती हूँ आप लोग ये जानना चाहते हैं कि त्रिवेणी सदन में ऐसा क्या हुआ कि मैं अचानक यहाँ आ गई।
पर मम्मी पापा, आप लोग तो जानते हैं मेरा हमेशा से यही प्लान था वापस आने का। मुझे पहले ही आ जाना चाहिए था। पता नहीं अपने किसी स्टूपिड लॉजिक की वजह से मैं वहां रुकी हुई थी। आप लोग तो तब से मुझसे कह रहे थे कि वापस आ जा। मुझे लगा कि लाइफ में दोस्ती ही सब कुछ होती है, पर ऐसा नहीं है। लोग हैं, परिवार है, लाइफ है। कितनी गलत थी ना मैं मम्मी।
नहीं बेटा, तू कभी गलत नहीं थी, बस नादानी में भूल जाती थी कि किसे कितना प्यार देना है।
नादानी नहीं मम्मी, बेवकूफी। कितनी बेवकूफ थी मैं। प्यार और दोस्ती वहां दिखाओ जहां उसकी कदर हो, जरूरत हो। खैर, इंसान अपनी गलतियों से ही सीखता है। अब तक मैंने सिर्फ अपनी दोस्ती निभाई है, पर अब अब मैं अपने परिवार और अपने सपनों से प्यार करूंगी। किसी दोस्त के लिए नहीं, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, इस घर के लिए जीऊंगी। दोस्ती मेरी कमजोरी थी, पर अब मेरा परिवार मेरी ताकत बनेगा।
आ, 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 ये मम्मी मेरे लिए लाई थी।
पिछले छह साल से मम्मी तेरे लिए सब लेकर आ रही है, अब मैं आ गई हूँ ना, तो ये मेरा।
अरे उसका
अरे बाश,
चलो दोनों लड़ाई बंद करो, जल्दी से नाश्ता खाओ, मुझे और भी बहुत सारे काम हैं। जब देखो लड़ते रहते हैं।
ये ले बेटा।
Thank you पापा।
Maitree, तूने बोला था ना तुझे नई जिंदगी शुरू करनी है, तो हम सोच रहे थे कि तेरे लिए लड़का ढूंढना शुरू करें।
ठीक है, देख लेना, मिल भी लूंगी और अगर पसंद आ गया शादी भी कर लूंगी। खुश? मम्मी पापा अभी तुरंत नहीं, नई शुरुआत का मतलब सिर्फ शादी नहीं, बिजनेस को आगे लेके जाना है, बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने हैं, सेल्फ डेवलपमेंट, सेल्फ लव के लिए टाइम देना है। मैं और मेरी जिंदगी थोड़े से बिखर गए, समेट लूं, सहज लूं, उसके बाद शादी भी कर लूंगी। हम्म, पर अभी फिलहाल सिर्फ मैं और मेरा बिजनेस।
ये ऐसे घूर घूर के क्या देख रही हैं?
पर Maitree, तू ये सब कुछ शादी के बाद भी तो कर सकती है, है ना?
अरे तो Maitree कौन सा शादी के लिए मना कर रही है? वो तो ये कह रही है कि बस थोड़ा समय दे दो उसको, है ना?
अब मम्मी देखो ना, कुछ महीनों से कोई बड़ा इवेंट किया ही नहीं मेरी कंपनी ने। अब इतनी मेहनत से कंपनी बनाई है, एस्टैब्लिश की है, बंद कर दूं क्या? बड़े इवेंट्स करने हैं तो बड़ी मेहनत भी करनी होगी, है ना?
पर तू काम कहाँ से करेगी? तेरा ऑफिस तो त्रिवेणी सदन में है, तो फिर जाएगी वहां।
ताई जी चाय ये दे दीजिए मुझे।
Maitree ने हमारे परिवार पे बहुत एहसान किया है। महादेव उसे जहां भी रखें खुश रखें। अरे हम तो भूल ही गए थे कि उसका दफ्तर तो अभी हमारे घर में ही है। चलो ठीक है, इसी बहाने तुम्हारा Maitree से मिलना जुलना होता रहेगा।
Not at all ताई जी, बड़ी मुश्किल से पीछा छुड़ाया है। Maitree को मैं इस घर में दोबारा एंटर नहीं होने दूंगी। उसके लिए मुझे क्या करना है मैं ऑलरेडी सोच चुकी हूँ।
जब तक तेरा ऑफिस त्रिवेणी सदन में है तब तक तेरी जिंदगी के तार उस घर से और रिश्ते उन लोगों से उलझे रहेंगे।
मम्मी सिर्फ ऑफिस की बात नहीं है, पर वैसे भी उस घर से मेरा रिश्ता कभी भी नहीं टूट सकता जब तक नंदिश वहां है। मैं तो आज भी फोन करने वाली थी उसका हालचाल पूछने के लिए, पर फिर अपने आप को रोक लिया, ये सोच के कि उसे मेरे बिना रहने की आदत पड़ जाए।
हाँ भैया, अगर आप काम अच्छा करेंगे ना तो मैं आपको टिप भी दूंगी। एक्चुअली मेरे घर में ना बहुत सी अनवांटेड चीज़ हो गई हैं, तो कुछ तो मैंने हटा दी है, कुछ आप हटा दीजिएगा, ठीक है? तो प्लीज़ आप आ जाइए। हाँ हाँ ठीक है, मैं वेट कर रही हूँ, आप आ जाइए। Maitree को ऑफिस के बहाने मैं इस घर में नहीं आने दूंगी।
Nandini, एक मिनट यार, हम सब जानते थे ना कि Maitree जाने वाली है, अब वो चली भी गई, तो Nandini अब तुम उसे इस घर से दूर क्यों रखना चाहती हो?
आशीष, आशीष तुम भी ना सी I D बन जाते हो, दबे दबे पैर आते हो, पता ही नहीं चलता कि तुम आ गए। क्या कर रहे हो तुम ऐसा?
नंदू, तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। हाँ
आशीष, मेरे इंटेलिजेंट पति आशीष, वो क्या हुआ ना कि तुमने सुना कुछ और और समझा कुछ और। हाँ आशीष, वो मैं कह रही थी कि Maitree अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट कर रही है और अगर इसी घर में उसका आना जाना लगा रहेगा तो नंदिश, जिम्मेदारियां, family, इन सब में उलझ के रह जाएगी। तो तुम खुद ही सोचो उसे अपने लिए टाइम कैसे मिलेगा। हमें तो पता है ना कि Maitree अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहती है, अपनी लाइफ में बहुत कुछ करना चाहती है, और हम तो उसके बेस्ट फ्रेंड्स हैं ना, तो हमें उसकी हेल्प करनी चाहिए, उसे आगे बढ़ते हुए देखते हुए खुश होना चाहिए। और उसके लिए अगर इस घर में आने से हमें उसे रोकना भी पड़ेगा ना तो हम वो करेंगे। तुम्हें मंजूर है?
हाँ Nandini, पर फिर भी वो हमारी दोस्त है, उसे ऐसे ऐसे छोड़ भी तो नहीं सकते ना अकेला। वो कहाँ है, कैसी है, हमारा फर्ज बनता है कि हम उसके कांटेक्ट में रहें।
हाँ of course Ashish, of course हम रहेंगे ना। तुम्हें किसने बोला हम नहीं रहेंगे? हम रहेंगे, हम उससे बात करेंगे। लेकिन आशीष, तुम दोस्ती का फर्ज तो बहुत अच्छे से निभाते हो, थोड़ा पति होने का फर्ज भी अच्छे से निभाओ। देखो ना, आज ना घर जल्दी आ जाना, मैं तुम्हारा वेट करूंगी। हम्म ठीक है, अब जाओ जाओ, बाय, जल्दी आना। हाँ
हे भगवान, ये कौन सा उल्का पिंड गिरा है मोहल्ले में? चलो देखें देखें
आजा बेटा।
क्या हुआ है।
ये तेरा खिया काहे आया है?
ताई जी वो आ, लोग आए Maitree का ऑफिस तोड़ने।
ऑफिस तोड़ने? और तूने बुलाया इन्हें?
नहीं, लेकिन नंदू आज नहीं तो कल Maitree अपना ऑफिस ले ही जाती ना अपने साथ।
ताई जी आ, वो मैं चाहती थी कि Maitree अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करे, तो मुझे लगता है कि उसे पूरी तरीके से करनी चाहिए। आई I mean mean, वही पुराना स्पेस, पुराना ऑफिस, पुरानी यादें, तो नया कैसे सोच पाएगी, नया कैसे कर पाएगी, बस इसीलिए। भैया आ जाइए, मैंने ही आप लोग को बुलाया है।
चल देखते हैं।
देखिए आप सामान की टेंशन मत लीजिएगा, टूटता है टूटने दीजिए, बस आप जल्दी हटवा दीजिए। तू टेम्पो से?
देखिए आप लोग जाइए, ऑफिस डिसमेंटल करना शुरू कीजिए और ध्यान से, कोई भी चीज टूटनी नहीं चाहिए। जाइए।
Maitree, तूने बुलाया इन लोग को?
ऑफ कोर्स मैं इनके साथ आई हूँ तो मैंने ही बुलाया होगा। वो क्या है ना Nandini, नई जिंदगी शुरू करने जा रही हूँ तो ऑफिस भी नई जगह ही होना चाहिए। मुझे पुराना कुछ भी नहीं चाहिए।
Maitree, तुझे मेरे घर आके इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं थी। इनफैक्ट मैंने तेरे लिए खुद मूवर सर्विस मंगा रखी थी कि तेरा सामान ले जा सके। वो क्या है ना, मेरे घर में किसी दूसरे की पड़ी हुई चीज मैं खुद हटा सकती हूँ।
जिस घर में मेरी जरूरत ना हो वहां रह के मैं ऑलरेडी एक गलती कर चुकी हूँ Nandini. अब उसी घर में मैं अपना ऑफिस भी रखूं, ऐसी गलती मैं दोबारा नहीं करूंगी। इसीलिए अपना ऑफिस हटवाने की जिम्मेदारी मैंने खुद को दी है।
Maitree बेटा, तू अपना दफ्तर हटवा रही है?
जी आंटी, वो क्या है ना, मैं इस घर से तो चली गई, पर अब अगर मेरा ऑफिस यहाँ होगा तो किसी को लग सकता है कि मैं घर से गई ही नहीं, इसीलिए।
<laughs> देखा नंदू, तू Maitree के ऑफिस का सामान उठवाना चाहती थी और Maitree खुद ही आके अपना दफ्तर का सामान उठवा ली। हमने कहा था ना, ये लड़की किसी का इंतजार नहीं करेगी अपना काम करने के लिए।
<laughs> ताई जी अब ऑफिस मैं हटवाऊं या मेरी बेस्ट फ्रेंड हटवाए, ऑफिस हटने से मतलब है, और वो हो ही रहा है, है ना Maitree?
बस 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 बस, चलिए भैया, सब रखिए धीरे धीरे करके, ठीक है?
साधना इवेंट्स, त्रिवेणी सदन, ग्यारह बटे छः, गली नंबर तीन, पंडित मोहल्ला, प्रयागराज, उत्तर प्रदेश।
Maitree बेटा, भले ही ऑफिस था लेकिन घर में था तो घर का हिस्सा बन गया था बेटा। अब सब समेट रही हो तो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा।
कुसुम आंटी, मैं ऑफिस का सामान टेम्पो में समेट के लेके जा तो रही हूँ, पर आपका प्यार और इस घर से जुड़ी सारी यादें मैं अपने दिल में समेट के लेके जा रही हूँ। खैर मैं चलती हूँ।
देखो Maitree,
भाई Maitree चाहे अपने मन का करती है, लेकिन फिर भी लड़की खुददार है। देखो यहाँ से गई तो खुद ही अपना दफ्तर समेट के खुद ही टेम्पो में लदवा के साथ में ले गई।